आप सभी को नमस्कार। यूँ तो मुझे सेवा करते हुए बहुत लंबा समय तो नहीं गुजरा है, लेकिन फिर भी ग्यारह बारह साल तो हो ही गए। हाँ जी, मैं 2010 से कार्यरत हूँ और मैं उन दिनों की मैं बात बताता हूँ कि जब सुबह अखबारों में खबर आती थी कि विद्यालय बंद, या फिर टेलीविज़न पे ऐसे नीचे जो खबर छप के आती थी कि उत्तर प्रदेश के विद्यालय सात जनवरी तक बंद, चौदह जनवरी तक बंद, बीस जनवरी तक बंद, तो फिर हम लोग उस उस दौरान जो था, न शिक्षक, न प्रिंसिपल, न कोई, इतना पोस्टमार्टम नहीं होता था खबर का और स्कूल बंद कर दिए जाते थे। लेकिन मैं इधर बीच देख रहा हूँ, खास करके चार पाँच सालों के दौरान, कि अब जब भी खबर छप आता है, अखबारों में आ जाए, टेलीविज़न पे आ जाए, आदेश आ जाए लखनऊ से, तो भी रिसर्च सभी मिलके करते हैं कि क्या स्कूल बंद है, क्या स्कूल खुलेगा, टीचर आएंगे, बच्चे आएंगे, नहीं आएंगे, पढ़ाई होगी, गेट का दरवाज़ा दरवाज़ा बंद होगा स्कूल का। इतना रिसर्च, इतना पोस्टमार्टम होता है कि समझ में नहीं आता है कि स्कूल बंद है क्या, स्कूल खुले हैं क्या, कुछ नहीं समझ में आता। प्रिंसिपल अलग दबाव बनाते हैं, कहते हैं नहीं नहीं नहीं, शिक्षक के लिए स्कूल बंद नहीं है। हालांकि मैं प्रिंसिपल का विरोधी नहीं हूँ, प्रिंसिपल मैं भी कभी प्रिंसिपल बन सकता हूँ, आप भी कभी प्रिंसिपल बन सकते हैं, और प्रिंसिपल भी वो भी अपनी नौकरी कर रहे हैं, तो वो क्या करते हैं नहीं करते हैं, वो गलत है सही है, मैं उस पर नहीं जाऊंगा। लेकिन इतना तो मुझे बात आती है कि जब खबर आती है कि विद्यालय बंद, तो फिर रिसर्च क्यों कि शिक्षक के लिए बंद है कि नहीं है। जब विद्यालय बंद, शिक्षण बंद का खबर आता तो फिर हम समझते कि नहीं, जब शिक्षक जब शिक्षण कार्य बंद करने की बात होती है तब तो लाजमी सी बात है कि हो सकता है कि स्कूल बंद के तो आदेश नहीं है, शिक्षण बंद के आदेश है। लेकिन जब खबर आ रही है कि स्कूल बंद, तो फिर कैसा पोस्टमार्टम जी। अभी आज जो है इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के ना, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी हैं नवनीत सहगल, उन्होंने एक ट्वीट किया। ट्वीट में उन्होंने लिखा कि schools and colleges to remain closed in UP till twenty third January 2022। अब आप ये बताइए, जब इन्होंने लिखा कि स्कूल टू बी क्लोज्ड, ये नहीं लिखा ना कि teaching would be closed, offline teaching will be closed, उन्होंने स्पष्ट लिखा कि स्कूल टू बी क्लोज्ड, मतलब स्कूल बंद करना है, स्कूल को उन्होंने कहा। लेकिन शाम आते आते एक और ट्वीट देखने को मिला, वो और वो ट्वीट जो है सीएम ऑफिस से किया गया है, चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस से वो ट्वीट आए हैं। उस ट्वीट में लिखा गया है, कहा गया है कि उस ट्वीट में लिखा है कि कोविड की बदलती परिस्थितियों को देखते हुए सभी शिक्षण संस्थानों, स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय, तकनीकी शिक्षण संस्थान आदि में आगामी 23 जनवरी तक भौतिक रूप से पठन पाठन स्थगित रखा जाए, केवल ऑनलाइन मोड में पढ़ाई हो। तो ये खबर जो है चीफ मिनिस्टर ऑफिस के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से इसको ट्वीट किया गया है। अब, अब आप ऐसे समझिए कि मैं तो ये कहूँ कि ये आदेश भी अपने आप में पूर्ण नहीं है। अभी, अभी हम सोचते हैं कि आने वाले कुछ घंटों में हो सकता है कि पूरा आदेश इसका आ जाए, लेकिन यह अस्पष्ट आदेश है। तो अस्पष्ट आदेश है तो मैं कैसे कहूँ कि स्कूल खुलेगा कि नहीं खुलेगा, टीचिंग होगा कि नहीं होगा, टीचर बुलाए जाएंगे, आएंगे कि नहीं आएंगे, ये स्थानीय परिस्थितियों पर निर्भर है। मैं ये कहूँगा कि थोड़ा सा आप इंतज़ार करें, आप देखें कि स्थानीय जिले स्तर पे DIOS के द्वारा या फिर जिलाधिकारी के द्वारा किस तरह के आदेश आते हैं। अगर आदेश आता है कि शिक्षकों का स्कूल आना अनिवार्य होगा, शिक्षक स्कूल से ही ऑनलाइन टीचिंग करेंगे, अगर इस तरह के आदेश आते हैं तब तो स्कूल जाना ही होगा। लेकिन अगर ऐसा आदेश नहीं आता है तब तक तो हम लोग यही मान के चलेंगे कि विद्यालय जो है वो बिल्कुल बंद ही है, क्योंकि सहगल साहब ने, नवनीत सहगल साहब ने स्पष्ट लिखा है कि स्कूल college to be closed. तो जब ऐसा लिखा है तो जाहिर सी बात है जब स्कूल बंद है तो जब बंद है, उन्होंने कहीं नहीं लिखा है कि नहीं शिक्षकों को आना है। दूसरी बात कि मैं ये अपेक्षा करता हूँ प्रबंधक महोदयों से, साथ ही प्रधानाचार्यों से भी, कि जब तक स्पष्ट आदेश ना आ जाए कि विद्यालय में शिक्षकों को आना है, कृपया करके शिक्षकों को ऐसे आदेश मौखिक आदेश से न बुलाया जाए। हाँ, कोई लिखित है तो लिखित आदेश से उनको आप निसंदेह बुलाइए। शिक्षक शिक्षण से नहीं डरता है, वो तो शिक्षण करता चाह करना चाहता है। शिक्षक देश के निर्माता हैं ना, राष्ट्र निर्माता हैं, और कब शिक्षक कभी टीचिंग से नहीं डरता है।